हुआ है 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 आयम अच्छांग आज मैं कराना जा रहा हूँ चब्श नौंबर को रेवेग्रूप डी में हुए पेपर कि जो मैथ के कोशन उनको मैं सॉल कर रहा हुँ डिटेल सबसे पहला कोशन में लेकर चलना हूं सबसे पहला जो कोशन है अब इसमें क्या है अनुप्रार में 20 मीटर उत्तर क्यों जाता है अनुप्रार में 20 मीटर कितना जाता है उत्तर क्यों यहां से 20 मीटर उत्तर क्यों उसके बाद फिर 30 मीटर पूरक्यों जाता है तो 30 मीटर कितना पूरक्यों यहां से 30 मीटर पूरक्यों जाता है हुआ कि दस मीटर दच्षि Cash दश्योष न सकी दरें दस मीटर पुरब की ओर फीरह दस मीटर दच्षिन की और दर में और inande कि और लास्ट में 40 मीटर पस्छुन जाकर pole जाथ कि तो वैं प्रहामभी किस्तान से के मुकाबले किस दिसां में तो प्रामिक स्थान क्या था इसका यहां से ज़रा समझे पर 20 मीटर उत्तर क्यों गया फिर 30 और फिर दस मीटर बढ़ और फिर लाश्ट में 30 मीटर पस्चिंट की और इदर जा तो यहां पर इसकी पोजिश्टन देखें आपको पर दिखाई रहा हूआ कि छार क्राइगत सम्संख्याओं का जो ओसत है वो सत्ता यह से तो हमें सबसे वड़ी संख्या तो चार करमागत सभी संख्राइब पहली संख्राइब एक दो तीन चार इनका उसत का मतलत समानतार मां दिया है वोसे तो 4 से भाग देंगे और कितना दे रफाएं 27 अब हमें सबसे बड़ी संख्या निकालने है यह वाली तो इसको निकालने के लिए हम यह करेंगे देखे पहले एक्स वाले जोड़ेते हैं 2, 2, 4, 2, 6, 2, 8 यह कितना होगा है 2, 4, 6, 8, 6, 12 यह इधर कौन जाएगा 27 की हम 4 स से मल्टिप्लाइ करेंगे तो यह जाएगा 8 x प्लस 12 इस इकर डू 27 चाह सकते 28 चाहर नहीं आठ अलिक नो तो चाह सकते 28 चाहर नहीं आठ अब तस हो गए है अब देके 8 x 108 माइनस 12 8 x बरावर 108 में से 12 घटा दिए यह वाचा अच्छ है और 96 तो एक्स बरावर आगया 96 अप 8 आठ गया 8 8 दूनी 16 तो सबसे बड़ी संख्या कुण सी थी इस तो इस तो अगर एक जुलाइका मंगलवार है तो उसी वर्स में 21 अगरस्त को कौन सा दिन होगा तो इस समझने के लिगे एक जुलाइका मंगलवार और अब हमसे क्या पूशा 31 अगस्त तो क्या हो जरा समझेगे जुलाइब में होते हैं 30 डेज और अगस्त में 30 फर्स्ट इस इन दोरों को प्लस करेंगे कि तो कितना हो गया 61 अब हमें करना क्या सेविंचेस को डिवाइट करना तो साथ अठे चपन तो कितना वचा पांच में क्या है मंगल वारमी अगर हम यह जो सेस है यह जोड़ दें प्लस पांच तो हमें वो दिन निकल का जाएगा जो दिन 30 अगस्त को पड़ेगा तो आप यहां देखिए मंगल के बाद क्या हो पांच और जोड़ दिए मंगल ब्रस पर सोक्र सरीवार रविवार क्या दिन किसी चाहिता है कि अधिकर कर तो यहां लिक्टывает कि हम आदमी और यहां लिक्लेगे बrendo करना मदेद कि ऐसे की समयमें कर लें स्टाइब दूसरी बढ़ती तो समय अनुपात होता है और एक चीज बढ़ाने में पर दोसरी घटती है तो बित्रम अनुपात होता है तो यहां पर देखिया आदमें भी संक्या घड़ रही है जब आदमें उसने घड़ेगी तो समय तो निश्री रूप से बढ़ेगा तो यह उल्टा हो रहा है इसलिए क्या हो है बित्क्रम अनुपात इसको हल कैसे करना देखिए यह पच्छीस मेटा पंद्रह बरावर एरोप सब्सक्राइब करते हैं तो भी अकेला उसको बीच दिन में सब्सक्राइब करते हैं तो भी अकेला उसको कितने दिन में करेगा हम सबसे पहले करेंगे और बिक एक दिन का में जाएगा एक बट्रह जायगा एक इसमय से हम यवाला माइनस कर देंगे तो एक दिन का में कितना जाएगा एक सो पंदर माइनस एक वड़ा बीस इसका एलसे ले लेते हैं आज यह जाएगा साथ पंदर चोका साथ अब इस तिया साथ यानिकि एक वड़े साथ और लास्ट में क्या इसको हम फलटे देते हैं कि अब लेगा सिस्टी अब हम करते हैं श्टार्ट देएगेश चप्विश नुमार को इस सेकिंड सिफ्ट में मैट का सौल शुमस्में जो सेकिंड सिफ्ट है उसमें फैला पुर्शन जो था वो पुछ इस परकार से था कि तीन मित्रें पी क्यू आर्व निवेस करते हैं पहले निवेस करता है वह 45 लूसरा सतर हजार और तीसरा नब्वे हजार तेनों मिल करते हैं दो वर्ष बार्द जो है उनको एक लाभ चुश्जषड हजार का लाव हुता है तो बदाना यह है कि क्यूं को कितना लाव दूआ तो क्यों को लाग निकालने के लिए सबसे पेरे मैं लिख लूंगा निवेश किया निवेश किया वह क्या 45000 क्यों निवेश किया 70000 और आग निवेश किया 90000 के अब इसको राभ हुआ हमार पास एक लाद चोछ सट हजार कर अब यह बता और यह समय मैं फूरी आख में तो क्यों को लाँ देखे यह हां से जीरू से मैंने कार्ट और साथ में 545 पांचे पांचे नौब जिली इसके नो चोदर और ठाध अब में करना क्या क्यूका वह और यह तो क्यूका भागी वह और सम्झेगी पहले लिखेंगे उपर क्यों वाला भाग बटे अनुपाती योग यानि क्यों का भाग बटे अनुपाती योग यानि इसको जोड़ने में 32,41 गुणा प्रोफिट यानि लाव यह फॉर्मुला है जिसका भी वहार निकालना हो इसको उपर लिखते हैं बटे में टोटल और इंटु दिस तो आप इसे नम काट नहीं तो एक चोका चार वार गट्या देखिए चार वार यह आगे और 14 चोका चपपन हजार रुपे मिलोगी तो क्यूबर जो लाव मिलेगा वह चपपन हजार का मिलेगा देखिए सेगिंड सिट का जो दूसरा कोश्चन है वह इस प्रकार से है तीन संख्या ने कर चार पांच के अनुपात में दीनी पहली तिसरी का योग दूसरी संख्या से जो है वह बावन अधिक है तो सबसे बड़ी संख्या हमें बताने ही इसमें फरस्ट और नाश्ट का योग है यानिकी ठीरेस पाई-पाई-पैस यह यह योग वह बीच वाली संख्या यानि कि 4X से बावन अधिक है तो इधर आप प्लस कर देंगे तो बावन जाद है तो कम वाली में जोड़ देंगे तो आप देखिए होगे पांच तीन आट एस चार एस घंटा देंगे धर आपके जाए गया तो इस ब्रावर आगे चारी जा चार्टिया बार एक्स ब्रावर आगया देर अब सब्सक्रावाब कुंचा क्या है तो बड़ा लाकितना वह बड़ा भाव तो कितना हो जाएगा वाइज्यानिकिवाइग मुल्टिप्लाइग तो त्यरा पंजेंगे शुश्या दिहान से संख्या की वीश अनुपात ग्याद कीजिए एक संख्या का 40 अधोर दूसरी दूसरी करद लिए बाई संख्या का 4 बड़े साथ है लगा दें कर दें लगा दें अब यहां पर आजाएगा एक्स बटा वाई दस उपर पहुंच जाएगा धर दस बटे साथ तो कितना रुपात आगे एक्स अनुपात दस अनुपात साथ किसी बस्तु को सो रुपे में बेशने पर एक वेक्टे को बीस रुपे का लाव होता है ऐब jean. किनम अब्यस कर देंस कर देंगे बितर यारी सब्सक्राइब ही भुषआ है एकिर मुल्य केले कि लिए और लाग कुणा सो अब इसे देखें जीरो से जीरो कर दिया है अब यहां पे दो चौक आठ चार दूनी आठ चार पंजे पीस लाग प्रतिसाथ कितना हुए है पच्छीस प्रतिसाथ का लाग उसको देखें नएस कोशन है यदि 15 कलम का मुल्य अठान का रुपए है एक मुल्य है पच्छीस कलम का मुल्य हमसे पूंच आप जड़ा ध्यान देना कि देखो करम की संठाई बढ़ी है तो उनका मुल्य भी बढ़े रहा यह समान उनुपात हो गया तो समान उनुपात होता है तो कैसे करेंगे 15 बटा 25 बराबर एरो की निसान में 198 बटा एक्स जिद बटाइब 15 तीन चंब 18 और तीन चंब 18 तो एक्स वरावर आगे पांच चंब 30 का जीरो पांच चंब 30 को और तीन तैंटेस नित जिदा जिदा पढ़ेंगे नेस्स कुछ रहा है साथ लीटर के मिस्टड में दूद और पानी का जो रुपात है वो तीन और एक हैं साथ दूद और पानी काई जा अनुपात है वो कितना है तीन अनुपात एक है इस अनुपात को दो अनुपात एक करने के लिए अब इसको हमें क्या अनुपात करना दो अनुपात एक करना तो दो अनुपात एक करने के लिए इसमें कितना पानी और मिला जाए है तो इसमें कितना पानी और मिलाना यह हम से पूछा है तो इसके लिए पहले हम इसके साथ से पता लगा लें कि कितना दूद है और कितना पानी है यानि कि यह लेंगे 3X जब भी अनुपात होता तो X लिख लेते हैं इनका जोड़ा मों कितना है शिष्टी है यह हो गया 4x तो x बराबर आगे बढ़ी ओने जाएंगे 4 तो दूद कितना हो गया दूद हो गया माले पास 3x यानिकि 3 x 15 पंद दिया 45 लीटर दूद कितना हो गया 45 लीटर अब दूसरा है पानी पानी कितना है 1 x x यानिकि 5 लीटर अब यह कह रहे है कि पानी कितना बढ़ा है यानिकि पहले एक्स है उसमें कितना पानी बढ़ा दें पानी बढ़ाने तो माली ये बढ़ाया था पहले कितना था अब बढ़ाने के बाद हो जाएगा पंदर प्लस बाई और इन दो लों का जो अनुपात है वह कितना दो अनुपात थी अब देखें उपर क्या आएगा 45 नीचे पैंद्र इसमें हमने माली बढ़ा दिया अब जो बढ़ाने के बात वो कितना हो जाता है कितना थो धूथ था था पंदर इस पानी कितना बढ़ा है जिस से दो और एक ता था कांपात हो जाए तो इसमें माली है ये लिंदल बढ़ा दिया सुर्फ करेंगे पंदर धूनी 30 आप यह बचा पंदरा तू वाई वराअवर 15 मैट तो 4520,000 बेचने प्र दोगान दर को 25 % की हानी होथी है और किस मुल्ये की 25% कर लाब हो जाए अब देखना है अब देखिए लिट्विक्रमुल्य, प्रहारंबिक लेटना हे मैं इसके पाषिए मह्या हं चार शों तो अंत्यम विक्रमूल्य क्या रखा जाएं और जिससे पर्षेंट का लाव हो जाय या क्या है लाव और यह तो इसके लिए formula है देखें अंतीम विक्रे मुल्य यहीं विक्रे मुल्य पराद प्राम भी विक्रे मुल्य बट्टा 100-30 इंटू 100-100,00,00,00 इस पर रख देंगे वह इस आंसर हमारा आजाएगा प्राम भी विक्रे मुल्य कितना है 450 अब देखें 100-100,00,00 मैननस आएएगा है 25 परसेंट और यहां 100 प्लस लाट से लाव है 25 परसेंट अब इसको शॉल कर ले दें शॉल करेंगे 450 यूँकि 75 multiplied 1 25 तो 25 तिया 75 25 पंजे 125 ती निकल ती ती पंजे 15 तो पंद्रह बंजे 75 कितना साथ सो पचास रुपए तो विक्रम मोले कितना हो गया है साथ कोशन बहुत असान है 432 रुपए का 432 रुपए का 6 सही 2 वड़े 3 कितना होगा 432 तो 432 का की जरे लगा देंगे का कितना 6 सही 2 वड़े 3 प्रतिसाथ 6 सही 2 वड़े 3 प्रतिसाथ कितना है तो इससे सॉल करने के लिए देगे 432 का की जरे मेल्टिप्लाई लगा देंगे 3 चंग 18 तो 20 वड़ा 3 अज आप प्रतिसाथ है प्रतिसाथ का मतला होटा के वड़े में देंगे आप इसको सॉल कर लेते हैं देखें चारसो 32 गुणा 20 अब यहां पर यह जाएगा तीन गुणा आप देखें यहां जीरो से जीरो कड़िया अब यहां पर इसको काट देए तीन इकम तीन एक वचा तीन चुक वारा तीन चुक वारा और यहां दो पंजे दस अब हम इसे पांस से और इसको भाग कर देते हैं तो यह हो जाएगा जाएगा पांस दूजी दस चारवचा जैसे पांस चारवे पांस एट्छे चालिस पांस चारिस कितना आगया है थारिस पाइंट नेक्ष नच्च को जा ध्यान से पढ़ेंगे कितने वर्सों में बारा परसेंट वार्षिक दर से तीन हजार रुका सानुने ब्याज एके ज बूल धम है तीजार रूपए और साधना भी आज साधना भी आज है तो साधना भी आज है इसका एक जारस्ती और कितने समय में समय पोछा तो समय हमें निकालना अब यहां पर देखिए आई हमें दे रखा वा जीरो एठ जीरो पी हमें दे रखा तीन है रूपए पी होता मोल तर देखी 12% यह टी हमें निकाल ला वटा हंडेल तेके दो जीरो से दो यह जाएगी तो यह जाएगी तो यह जाएगा तीस गुणा बार आम देखिए निकलता जाएगा एक जीरो से जीरो गड़ा तीन तीन नौ और तीन चंग अठार रहा है बारतिया चत्ति तो कि इतना आगे टी बराबर फिरी अगर आपको अमारा पढ़ाया वह झाल